बिस्मिल्हारामाराहीम, असलाम अलेकुम, मैं हो के यह महरोर आप देख रहे हैं, आहरलमा क्रिकर्ट दुनिया क्रिकर्ट का सबसे बरा मेले का अगास होने में कुछ ही टाइम रह चुका है पिश्ली वीडियो में हमने Captain C को रेटिंग दी थी, सभी दसो टीमों में जिन्हें आन्ने World Cup खेलना है सभी दसो टीमों के कप्तानों को हमने रेट कीया था, वो पिश्ली वीडियो आप जाकर देख सकते हैं लेगिन इस वीडियो में हम wicket keepers को rate करनेंगे सभी टीमों के wicket keepers कितने कितने उनके पास हैं और first choice कौन सा wicket keeper है और कौन सी team का wicket keeper best है क्योंकि आपको बता है wicket keeper best होगा तो उसके बहुत से फायदे हैं क्या फायदी है मैं आपको बताता हूँ wicket keeper best होगा तो runs कम देगा वो runs रोकेगा और runs बनाएगा भी ज्यादा और जब वो runs भी बनाएगा runs रोकेगा भी तो then team को ultimately फैदा होगा team को फायदा होगा तो team जीतेगी तो then वो traffic लेकर आएगी तो गहानी सारी जोगा वो traffic की ही है तो इसलिए number 10 पर हमने wicket keepers कर जाते हैं सबसे पैज 10 वे number पर मैं 10 से लेकर एक तक जाओंगा 10 वाला keeper जो सबसे आप कह सकते हैं low होगा इस पूरी टीमों में से 10 की 10 टीमों में से कितने कितने captain है सबी चीज़े आएगी आपके सामने तो 10 वे number पर टीम हमारे पास आती है शीड लंका की टीम शीड लंका के पास 3 captain है टीन जो के wicket keeper है इन में जो है कोशल मैंडिस है कोशल परेरा है और तीसरे सदीरा है सदीरा अच्छी कासी बलेबाद यो नेश्या कप में की थी लेकिन फर्स जो है इनके first twice wicket keeper में इनके पास जो है वो कोशल मैंडिस है कोशल मैंडिस आपको keeping करते हुए नदर आएंगे शीड लंका की जानीश से इसके अगर stats की जानीश से जानीश से जाएं तो 112 matches में 3215 runs बनाए है 31.83 की average आपके 84 का strike rate 2.50 और 2.50 और 25.50 इनके बैट से शामिल है जो के अच्छे खासे बलेवाद माने जाती है अगर ये टीम फसी हो ये निकालने में बड़े महाईरे पाकिसान के खिलाफ इन्होंने एशिया कप के मेन मैच में जहां पाकिसान टीम को और सिर्लिंग का वाला अस्टेलिया का वीकर कीपर को इतना खास है नहीं है इसलिए 9 नमबर पर ये टीम आप कह सकती है अपनी जगा पनाने में कामियब रहती है अस्टेलिया के पास जो है वो दो विकर कीपर बलेवाद है एक एलेक्स केरी है जूसरे जोश इंगलिस है दोनों को डिफरेंट मोको पर अस्टेलिया ने ट्राय किया लेकिन अलेक्स कैरी इनकी फर्स्ट विकर्ट कीपर है क्यूंकि अस्टेलिया ने थर्ड ओडी मैच इंडिया के गेंस जाब अपनी प्लेंग 11 उतारी तो उसमें अलेक्स कैरी खेरते हुए नजर आए क्यूंकि उन्होंने फुल से ट्रेंट तीम उतारी थी तो इसलिए लेक्स कैरी विकर्ट कीपर करते हुए नजर आयते हैं तो इसलिए वर्ल्ड कप में भी अलेक्स कैरी आपको विकर्ट कीपिंग करते हुए लेक्स कैरी के अगर जाते ह तेम न्यूजीलांड शेड़ लंक का उसके बाद अस्टेलिया आप न्यूजीलांड आठे नबर पर आती है नूजीलांड के विकट की पर हो गी अगर बात करें तीन विकट के पर हें निके पास देवन कौन में भी है टाम लैंथम भी है गलेन फिलप्स भी है डिफरेंट के साथ यह पूरे कंबिनेशन ट्राइ करते हैं कभी गलेन फिलप्स भी विकर्ट कीपिंग करते हुए नजर आती है लेकिन वह स्कॉर्ट का हिस्सा नहीं है वह टीटोंडी बलेबाद है डेवन कोन में भी अच्छी फाम पे रन्स बनाए है जबके चोती से चरिया तरासी की अवरेज है जो आसी का स्ट्राइक रेड़ है जबके साथ सैंचरियां और इकीस फिफ्टियां भी इन्होंने लगाई हुए है तो इसलिए इनको न्यूजलैंड की टीम को मैंने आटवे नंबर पर रखा है साथवे नं मुश्वीकुर रहीम लेटन दास लेटन दास भी अच्छे गाज़ है बहलेबाद और विकाड़ की कीबर बहलेबाद अंग जब श्वीक खे़े रहा तो दैन वह विक but keeping करेंगा लेटन डास नहीं कीरएंगगे तो ओवराल 256 मैचिस है मुश्वीकुर रहीम ने इतन counterparts मैं हुए है 36 का एवरेच 36 चारिया 85 89 का स्ट्राइक रेट 9 सेंचरिया 46 50 है लेकिन 46 50 है अल्मोस 50 50 मुकमल कर सकते हैं 50 की 50 मुकमल करेंगे वर्ल कप 2023 में और उसके अलावा साथ साथ नमबर तक मैंने आपको तरह आती है आप छटे नमबर पर जाती है जो चारेट church चारी टीम पाकिस्तान लिस्ट में च्छ requis नमबर पर जगा बना रहा है ताप पर को जाती है वह भी आप मैचीज मैसे इन्होंने 1693 रंपना या 36 की शांदर किसम की एवरेज आठासी पॉइंट जो के उनसट का एवरेज दो सैंचरिया और बारा फ्यूप्टिया अपने बैट से ये बना चुकी है पाकिसान टीम के जानिब से तो इसलिए ये छटे नमबर पर जगा रखती है क्यों तो रुबस मोस्ट प्राबरबली फस्ट वाइस इनके होंगे तो रेमालों गरबस के अगर बात करें 26 मैचित में 958 रंस बनाए हुए है 38.32 बैस्ट एवरेज है 85 का स्ट्राइक रेट है पांच सैंचरिया और दो फिफ्टी है सैंचरिया पांच और फिफ्टी है दो और ड नैदर्लेंड के विकर्ट्ट की पर अगर बात करें स्कॉर्ट एडवर्ड जो के इनके कैपटन भी है यह विकर्ट कीपर पर भी आज़ी है वैसले अ हैसले ब्राशी साब मुझूद है. तो स्कॉर्ट एडवर्ड हांगे और डशेौस बीर और विकर्ट कीपर भी है और 38 30 matches में 1212 runs 40.4 का average है बानवे का strike है टू वेल और 1350 भी बनाई है century in के bet से शामिल नहीं है तो नेधर लेंड की टीम आप कर सकते हैं चोथे नमबर पर मुझूद है बंगलादेश को अस्टेलिया को न्यूजलेंड को सभी को पीछे छोड़ कर यह चोथे नमबर पर आपनी जगा बनाने में काम्याब रहे हैं 4823 मैची है 4823 रन बनाया 47.58 की एवरेज है 117 पॉइंट संथिंग एवरेज ट्राइग्रेट सभी के इनका बैस्ट है सभी जितने भी विकड़गी पर बलेबाद है ग्यारा सेंच्रिया और 25 फिफ्टिया भी इंगलेंड के लिए यह लगा चुकी है नमबर 2 पर आते हैं जो के सॉश्फ्रिकल विकड़गी पर बलेबाद है कोईटन डिकोफ जिनका यह लास्ट वर्लक अप है वैसे तो कोईटन डिकोफ एंडरीच क्लास इन दो विकड़गी पर इनके बलेबाद हैं तो लेकिन हेनलिज क्लासिन खेलेंगे तो दूरूर लेकिन कोईंटन डिकोग जो है वो विकर्ड कीपिंग करते हुए नदर आएंगे कोईंटन डिकोग साब का यह लास्ट वर्ल्ड काप लेकिनगे नबर वण पर टीम इंडिया मrzूद है। विडियो में हमने देखा था रोड शर्मा न्मर वण पर जा रहेते हैं। transcript ही फीपर भी इंडिया के पास इंडिया का नबर वण Qisen लेकिन अगर टीम कोई हल्की होगी तो शाहिद इशन किशन विकर कीपिंग करता हुए नजर आए जैसा के मिने स्टेलिया वाले मैच में भी देखा था कभी आप कह सकते हैं के रहा है जब एक मैच में तो के रहा हुल फिल्डिंग के तोर पर खेरे थे जब कैप्टन थे रहे विकर कीपिंग कर रहे था दूसरे ओडी मैच की बात है तो जहां टीमें हलकी हों की शाहिद इशन किशन भी विकर कीपिंग करें लेकिन फर्स्ट जोएस जो हैं वो केल राहूल है केल राहूल कि अगर बात करें 61 मैचिज में टीम इंडिया की निमाइंद के का इनको वजा के गश्एर प्रफीन से बातना झोफीन दस के लाहां है वालमोंस दस टीमों के बताएं लेकिन विकर की पर יאपिंग कि कूश्एवरेज ह्सायु वह को आप कहा सकती है 117 था जो जो बटल हैं तो number one पर team India के KL Rahul साब मजूद हैं और Indian team को देखते हैं किस तरह वो deliver करते हैं world cup 2023 में क्योंकि number one पर तो जाच चुकी हैं यह कैसी आपको यह वीडियो लगी है जिस तरह हमने comparison किया जिस तरह अपके सामने यह points अपने रखे हैं इसी तरह next video में रखते हुए नदर आएंगे या तो आपना बहुत जादा क्या रखिएगा दौाओं में अपने उसक्रीमेर को भी याद रखिएगा कॉमेंट सेक्शन में अपनी राहे का भी इजहार लाजमी तोर पर की दियेगा